एन डी ए ने सरकार बनाने का दावा पेश कर दिया है। शुक्रवार को कई बैठकों के दौर के बाद एन डी ए नेताओं का समूह राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मिलने पहुंचा और उन्हें सरकार बनाने का प्रस्ताव सौंपा। सरकार बनाने का दावा पेश करने एन डी ए की तरफ से अमित शाह, राजनाथ सिंह, जे पी नड्डा, नीतीश कुमार, एकनाथ शिंदे सहित सोलह दलों के नेता राष्ट्रपति भवन पहुंचे थे। बी जे पी और उसके सहयोगी दलों ने एन डी ए की बैठक में यह ऐलान कर दिया है कि नरेंद्र modi ही तीसरी बार भी देश के प्रधानमंत्री होंगे। नरेंद्र modi के प्रधानमंत्री बनने के बाद उस पद पर बने रहने की सबसे जरूरती शर्त यह है कि एन डी ए के दो सहयोगी यानी कि चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार बी जे पी के साथ बने रहे। साथ के बने रहने के लिए चंद्रबाबू नायडू की टी डी पी की ओर से जो सबसे जरूरी शर्त रखी गई है वो है लोकसभा अध्यक्ष का पद। यानी कि चंद्रबाबू नायडू चाहते हैं कि सरकार के समर्थन के बदले उनकी पार्टी को केंद्रीय कैबिनेट में तो जगह मिले ही मिले, लेकिन लोकसभा अध्यक्ष का पद भी उनकी ही पार्टी के पास रहे। लोकसभा चुनाव के परिणाम आने के बाद मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव के आदेश पर प्रशासनिक और पुलिस अधिकारियों की मेरिट लिस्ट तैयार की जा रही है। उम्मीद जताई जा रही है कि आने वाले दो सप्ताह में मध्य प्रदेश में प्रशासनिक और पुलिस विभाग में बड़ा फेरबदल हो सकता है। मध्य प्रदेश में करारी हार के बाद कमलनाथ शुक्रवार को दिल्ली पहुंचे और सोनिया गांधी से मुलाकात की। इसके बाद उन्होंने कहा कि हमने मध्य प्रदेश और देश की राजनीतिक परिस्थिति पर चर्चा की। देश में क्या हो रहा है और क्या होना चाहिए, इस पर चर्चा हुई। हम देखते हैं कि चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार क्या करते हैं। लखनऊ से चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पर शनिवार यानी आठ जून से अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें शुरू हो जाएंगी। अभी तक ओएमएससी एयरपोर्ट के टर्मिनल तीन से सिर्फ घरेलू विमानों का संचालन ही हो रहा था। शनिवार की सुबह छह बजे से यहां से फ्लाइट टेक ऑफ और लैंड करना शुरू हो जाएगी। अयोध्या की हार पर yogi सरकार में मंत्री सुरेश खन्ना ने कहा कि विकास के आगे जातिवाद ने हमें हराया। लोगों ने अयोध्या में हुए हजारों करोड़ के विकास की अनदेखी कर जातिवाद पर वोट कर दिया, जिसकी वजह से बी जे पी को यहां हार का सामना करना पड़ा। सुरेश खन्ना yogi सरकार में वित्त मंत्री हैं। वंदे भारत एक्सप्रेस एक सौ अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ सकती है। हालांकि यह एक सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से ही चलाई जाती है। अब रेलवे की अगली तैयारी दो सौ पचास किलोमीटर प्रति घंटा की सुपरफास्ट रफ्तार वाली ट्रेन चलाना है। इसके लिए कई देशों से मदद भी ली जा सकती है। भारत और पाकिस्तान के मैच की टिकट आई सी सी की ऑफिशियल वेबसाइट से बुक कर सकते हैं। आई सी सी की टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की वेबसाइट पर जाने के बाद बाय टिकट पर क्लिक करना होगा। इसके बाद भारत और पाकिस्तान का मैच सेलेक्ट करना होगा। बॉलीवुड एक्ट्रेस शर्वरी वाघ की फिल्म मुंज्या शुक्रवार सात जून को सिनेमा घरों में रिलीज हो चुकी है। आदित्य सरपोतदार द्वारा निर्देशित ये एक हॉरर फिल्म है जिसकी बॉक्स ऑफिस पर औसत शुरुआत रही है। अब तक की इसके पहले दिन की कमाई सामने आ चुकी है।